हेलो विवन, वेलकम टू अनलाइन स्टड़ी पॉइंट, दोस्तो आज है पांच नवंबर और पांच नवंबर से करंट अफेर के जितने भी इंपॉर्टन कोश्चन्स बन सकते हैं, सारे हम इस सुडियो में कवर करेंगे और सभी कोश्चन्स से रिलेटर एक्ष्रा फैक्ट बढ़ते पॉल्यूशन के चलते दिल्ली में और एवन सिस्टम फिर से लागू कर दिया गया है, और यह कब से लागू किया गया है, तो यह लागू किया गया है, चार नवंबर से, और मैंने आप लोगों को कल ही बताया था, जो दिल्ली NCR है, दिल्ली NCR में भी हाल ही में, Health Emergency भी लागू कर दी गई है Health Emergency कहां लागू की गई है दिल्ली NCR में क्योंकि यहां पर pollution कुछ जादा ही बढ़ रहा है इसलिए है Emergency लागू की गई है अब आप बात करेंगे दिल्ली की तो दिल्ली किस नदी की किनारे बसा हुआ है यहां बसा हुआ है यमुना नदी के किनारे और इसी यमुना नदी पर भारत का पहला Signature Bridge भी बनाया गया है भारत का पहला Signature Bridge यहां बनाया गया है यमुना नदी पर ही इसका उदगाटन अरविंद केजरिवाल जो की दिल्ली की मुख्य मंत्री है इन्होंने ही इसका उदघाटन किया था पिछले ही साल इनकी डिसमबर 2018 में और बात की जाये अरविंद केजरिवाल की तो इन्होंने अभी हाली में अपने ही नाम का एक अपलिकेशन लांच किया है एके नाम का अप्लिकेशन लॉंच किया गया है मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी के द्वारा यह तो हो गए मुख्यमंत्री दिल्ली के उपराजपाल कौन है निकी लेफ्टेनिट गवर्नर तो उपराजपाल का नाम है अनिल बैजल इनका नाम भी आप याद रखेगा दिल्ली उच नायाले के मुख्य नायधिस कौन है और दिल्ली उच नायाले के मुख्य नायधिस है डियन पटेल यह है उच नायाले के मुख्य नायधिस और अभी हाल ही में सुप्रीम कोट के भी नए मुख्य नायधिस बने है सुप्रीम कोट के मुख्य नायधिस कौन बने है इनका नाम है सरद अर्विंद बोबडे और यह किस क्रम के नायधिस बने है यह बने है 47 वे क्रम के मुख्य नायधिस इनका नाम आप याद रखिएगा इन्होंने रंजन गोगोई का इस्थान लिया है और यदि आप करेंट से रिलेट करेंगे तो अभी हाल ही में दिल्ली नहीं घोशना की है इनकी दिल्ली गवर्मेंट नहीं घोशना की है कि इस्थापित करीगी ये भी आप याद रखिएगा और अभी हाल ही में पब्लिक ट्रांस्पोर्टेशन में महिलाओं को फ्री सेवा देने की भी घोशना दिल्ली गवर्मेंट के द्वारा की गई है और इसके अंतरगत महिलाओं को पिंक कलर का टिकेट भी प्रोवाइट कराय जाएगा दिल्ली में इस्थित है फिरोसा कोटला स्टेडियम और फिरोसा कोटला स्टेडियम का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है अरुण जेटली स्टेडियम और इसी अरुण जेटली स्टेडियम में एक पवेलियन का नाम विराट कोहली के नाम पर भी रखा गया है तो अर्ली करियर रिसर्चर आफ दे आयर ओवॉड यह किसे मिला है तो इस अवर से संब्मानित किये गये हैं भारती मूल के सोत करता हैर यह पर करने के बेटरी जैसे के बाटरी मनें बेटरी इसको डवलप करने के लिए जाता है और यह दिया गया है नीरस सर्मा को दिया किसने है औस्ट्रेलिया ही गवर्मेंट ने तो औस्ट्रेलिया के बारे में जाल लेते हैं औस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है कैन्बरा करंसी क्या है डॉलर औस्ट्रेलिया की प्राइम मिनेश्टर का नाम क्या है इनका नाम है स्कॉर्ट आप लोगों को उस exercise का नाम भी मालूम होना चाहिए और इसे याद करनी कि मैंने आप लोगों को ट्रिक भी बताई थी इसे 85 धर्ती का देश भी कहा जाता है तो ये भी आप याद रखीएगा नेश कोशन है किस देश ने रगबी विश्चुक अब 2019 जीता है और रगबी विश्चुक अब 2019 यह जीत लिया है दक्षण अफरिका ने अच्छा दक्षण अफरिका ने हराया किसे है तो दक्षण अफरिका ने इंग्लेंड को हरा कर यह खिताब अपने नाम किया है तो अब जान लेते हैं दक्षण अफरिका के बारे में इसकी कैपिटल क्या है दक्षण अफरिका की तीन कैपिटल है केप टाउन प्रिटोरिय साउ्थ एफ्रिकन तो कर्ण़ी का नाम प्यायर्ब रखिएगा सौथ आफ्रिका Łodzi के प्रेशेड़न कौन है प्रेशेडंट का नाम है सेरेल रामाफोसा से और यह Раз लोगों को क्या याद आता है इस वर्ष जो रिपबलिक्ट मनाय गया थे इट इंडिया में से और यह साउथ अफरिका के प्रेसिडेंट हैं और साउथ अफरिका से और क्या याद रख सकते हैं आप लोगों को आध शएर का नाम याद रखना है जो debak जो कि दक्षड अफ्रिका का सबसे बड़ा शहर है और यह किसलिए फेमस है तो जो हांसेंबर्ग यह फेमस है विश्व में सबसे बड़ी सोने की खान के लिए तो ये भी आप याद रखीएगा नेश कुश्चन है कौन सबसे है राष्ट्री जन जाती उत्सो की मेजबानी कर रहा है और राष्ट्री जन जाती उत्सो इसकी मेजबानी कर रहा है नई दिल्ली और यह जो उत्सो है राष्ट्री जन जाती उत्सो यह उत्सो चलने वाला है कुल 15 दिनों तक और इसकी सिल्प व्यंजन और वाणिजी की भावना का उत्सव इस बार की थीम है आयोजन किया जाएगा दिल्ली के द्वारा तो दिल्ली के बारे मैं आप लोगों को सारे इफेक्ट बता दिये हैं हाली में 2019 का इटालियन गोल्डन सेंट आर्ट अवार्ड यह किसे मिला है तो इटालियन गोल्डन सेंट आर्ट अवार्ड इससे समानित किये जाएंगे सुदर्सन पतनायक और इन्हें यह वार्ड देगा कौन तो इसके बारे में आप लोग बता दूं कि 13 से लेकर कि 18 पतनायकी तो इनसे एक फैक्ट आप याद रखिएगा 2014 में इन्हें पदमुष्री से भी सम्मानित किया जा चुका है और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो कुछ समय पहले ही सुदर्सन पतनायक को अमेरिका में प्यूपल चॉइस अवार्ड से भी सम्मानित किया जा और भूबनेश्वर में क्या इस्तित है भूबनेश्वर में है कलिंगा स्टेडियम मुख्यमंत्री का नाम क्या है नवीन पतनायक इनका नाम आप याद रखिएगा क्योंकि इस बार नवीन पतनायक चौथी बार ओडिसा के मुख्यमंत्री बने है और गवर्नर का नाम क्य है गड़ेसी लाल और चीफ जश्टिस कौन है तो ओडिसा उच्चिनायले की मुखिनायदी से कलपेश सत्यंद्र जावेरी ओडिसा के बारे मैंने फैक्ट इसलिए बताया है क्योंकि सुदर्सन पटनायक या ओडिसा से ही बिलॉंग करते हैं हाली में किसे 27 वे एजू थचन पुरुसकरम 2019 के लिए चुना गया है बहुत ही ट्रिकी नाम है एजू थचन पुरुसकरम और इसके लिए चुना गया है आनंद कुमार को एच्चुल में जो यह अवार्ड है यह केरल साहित अकैडमी के द्वारा दिया जाता है एजू थचनम पुरुसकर और इसका यह 27 अडिसन है इसके लिए चुनेगा है आनंद कुमार जो आनंद कुमार है इन्हें मल्यालम भासा और साहित में योगदान के लिए इन्हें इस अवार्ड के लिए चुना गया है और जो आनंद कुमार है एक्चुल में इनका नाम है पी सच्चिदानंद लेकिन इन्हें आनंद की नाम से भी जाना जाता है आप दोनों नाम याद रखेगा पी सच्चिदानंद और आनंद कुमार और इनके पहले उपन्यास का नाम क्या है तो आनंद कुमार के पहले उपन्यास का नाम है अलकट्टम तो यह भी आप याद रखीएगा कि नेस्ट कुश्चन है हाली में पूजा गहलोत ने यू डबलु डबलु अंडर 23 वर्ल चेंपिंशिप में कौन से पदक जीता है और यू डबलु डबलु अंडर 23 वर्ल चेंपिंशिप में पूजा गहलोत ने जीता है रजत पदक और यह फाइनल में किस से हारी थी यह हारी थी हारुना ओकुना से और हारुना ओकुना यह है कौन तो यह जापान की एक रसलर है और इनसे ही हार कर पूजा गहलोत ने रजत पदक अपने नाम किया है और इन्हों वरक उने कॉन से कटेगरी में मेडल जीता है तो पुजा गहलोत ने 53 किलो-ग्राम कटेगरी में सिलवर मैडल अपने नाम किया है अच्छ है इस प्रतियोगिता का आयजन कहां कि आ गया था तो इसका UWW के बारे में UWW इसके फुल फर्म क्या होती है United World Wrestling इसके स्थापना हुई थी 1912 में मुख्याले कहां इस्तित है Laws in Switzerland में इसका मुख्याले है सबसे important है अध्यक्ष का नाम और UWW इसके अध्यक्ष का नाम है नेनाद लाकोविक तो ये भी आप याद रखीएगा नेश कुश्चन है हाली में भारत में किस सरकारी हॉस्पिटल में पहली रोबोटिक सरकारी सुविधा खोली गई है और पहली रोबोटिक सरकारी सुविधा यह खोली गई है सफदर जंग सरकारी हॉस्पिटल नहीं दिल करेंगे तो कुस्स्त में पहले मैंने आप लोग बताया था कि अभी कुस्स्त में पहले भूबनेश्वर में ही यहां पर यह सुविधा शुरू की गई है तो यह भी आप याद रखिएगा हाली में किस देश की सरकार ने सभी साथ प्रदेशों के राज जिपाल को बर्खास कर दिया है और सभी साथ प्रदेशों के राज जिपाल को बर्खास किया है नेपाल ने तो नेपाल के बारे में जाल लेते हैं, नेपाल की capital क्या है, capital है काठमांडू, और काठमांडू में ही headquarter है सार्क का, यहां की president कौन है, विद्या देवी भंडारी, और यहां के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है, केपी शर्मा ओली, प्राइम मिनिस्टर है, और यदि आप current से relate करेंगे, तो मैंने आप लोगों को बताया था, कुछ समय पहले ही, नेपाल में ही आयुजित की गई थी, SAFF Under 18 Championship, और SAFF Under 18 Championship में भारत ने बांगला देश को हराया था, और इस प्रतिय गुता का आयुजिन किया गया था, नेपाल में ही, यह आप याद रखिएगा, साथ ह नेपाल के साथ एक exercise होती है, उस exercise का नाम क्या है, सूर्य किरन, जो कि भारत और नेपाल के बीच में होती है, तो यह भी आप याद रखिएगा, नेश कुश्यन है, हाली में जम्मु कश्मीर के पूर्व राजजिपाल, सत्यपाल मलिक ने किस राजजिके राजजिपाल के शपतली है, और सत्यपाल मलिक यहाँ बन गए है गोवा के ने राजजिपाल, पहले कौन थी? पहले थी म्रदुला सिनहा, लेकिन अब बन गए है सत्यपाल मलिक, बात कर यदि गोवा की, तो गोवा की राजधानी क्या है? पनजी, जो कि मांडवी नदी के किनारे बसा तो मैंने आप लोगों को कल ही बताया था कि गोवा में अभी हाली में पचास्वा इंडियन फिल्म फैस्टिवल आयुजित किया जाएगा, जिसमें जो रजनी कान्त है, रजनी कान्तों को गोल्डन जूबली अवोर्ड से भी सम्मानित किया जाएगा, और इसका आयुजिन स्थित है सलीम अली बड़ सैंचूरी सलीम अली बड़ सैंचूरी इस्थित है गोवा में और सलीम अली नैशनल पार्क यह स्थित है जम्मू कश्मीर में तो ये भी आप याद रखी गए गाप कल में आप लोगों से पूछा था किस राज जी ने भारत का पहला time bank इस्थापित किया जाएगा और भारत का पहला time bank इस्थापित किया जाएगा मध्य प्रदेश में ही चलते हैं अगले question की तरफ अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है COP25 की मेजबानी कौन सा देज करेगा इसका जो भी answer कमेंट बॉक्स में डिटेलिंग के साथ लिखेगा साथ ही online study point की master pdf यानि की yearly pdf साथ ही monthly pdf जिस detailing और जिस extra fact के साथ आप लोगों को पढ़ाया जाता है सेम उसी extra fact और detailing के साथ यह pdf अवलेबल है आप online study point के description box में जाकर इस pdf को प्राप्ट कर सकते हैं साथ ही कल मैंने आप लोगों से request की थी कि इस वीडियो को कम से कम 5 share करिये आप लोगों ने किया भी कई लोगों ने किया तो आज मैं आप लोगों से फिर request करती हूँ कि यदि यह वीडियो आप लोगों पसंद आता है तो इस वीडियो को जादस जादस शेर कीजे और support कीजे तो दोस्तों आई होप भी वीडियो आप लोगों पसंद आया है पसंद आया है तो अपने study related group में शेर जरूर करिएगा और online study point को like, share, subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा आज के लिए इतना ही thank you so much